क्या आप जानते हैं कि एक रिपोर्ट में बताया गया है कि मेजर स्किल्ड लेबर की कमी को दूर करने के लिए ऑस्ट्रेलियन माइग्रेशन को बढ़ावा देने की ज़रूरत है? INFRASTRUCTURE Australia का कहना है कि उसे अनुमान है कि 2023 के मध्य तक नौकरी की कमी एक लाख पाँच हज़ार तक बढ़ सकती है, क्योंकि सरकार 218 अरब डॉलर के INFRASTRUCTURE एजेंडे को पूरा करने का प्रयास करती है। INFRASTRUCTURE ढांचे पर फेडरल सरकार की एडवाइजरी बॉडी अगले पाँच सालों में 218 अरब डॉलर की INFRASTRUCTURE प्रोजेक्ट्स को पूरा करने के लिए आवश्यक वर्कर्स में बड़ी कमी की चेतावनी दे रही है। पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक देखें और हाँ, वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। ब्रेन ड्रेन कंसल्टेंट्स की ओर से हमारे IMMIGRATION इन्फॉर्मेशन और news channel A2Z Immigration Updates में आपका हार्दिक स्वागत है। INFRASTRUCTURE Australia ने पब्लिक INFRASTRUCTURE प्रोजेक्ट्स को डिलीवर करने के लिए क्षेत्र की क्षमता को एसेस करने वाली एक रिपोर्ट जारी की है। इस क्षेत्र में गतिविधि अगले तीन वर्षों में दोगुनी होने की उम्मीद है, जो एनुअल एक्सपेंडिचर में 26 बिलियन डॉलर से बावन बिलियन डॉलर तक की वृद्धि होगी। INFRASTRUCTURE Australia के मुख्य कार्यकारी रोमली मडेव ने कहा कि एक लाख पाँच हज़ार INFRASTRUCTURE जॉब्स की भविष्यवाणी की कमी को भरने के लिए और ज़्यादा माइग्रेशन की ज़रूरत होगी। सुश्री मडेव ने बुधवार को रिपोर्ट के लॉन्च पर कहा कि रिपोर्ट में कॉस्ट में वृद्धि और समय पर डिलीवरी के लिए बढ़ते जोखिमों पर प्रकाश डाला गया है, क्योंकि वे एक अनप्रेसिडेंटेड स्केल पर इन्वेस्टमेंट की एक नई लहर का प्रयास और प्रबंधन करते हैं। इंडस्ट्री सुधार का पालन करना अब ऑप्शनल नहीं है। निवेश की इस रिकॉर्ड वेव को डिलीवर करना और कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रभावों से उनकी प्रभावी और समय पर इकोनॉमिक रिकवरी को सुरक्षित करना ज़रूरी है। सत्तर हज़ार इंजीनियर्स, आर्किटेक्ट्स और साइंटिस्ट्स की कमी के साथ चरम लेबर की कमी की उम्मीद है। स्ट्रक्चरल और सिविल ट्रेडों में पंद्रह हज़ार कर्मचारी और उन्नीस हज़ार प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्रोफेशनल्स की कमी की उम्मीद है। हालांकि क्षेत्र में एक्टिविटी में वृद्धि को पूरा करने के लिए विक्टोरिया, तस्मानिया और क्वींसलैंड में वर्कफोर्स को आकार में दोगुना करने की ज़रूरत होगी। यह रिपोर्ट भविष्य में ऑस्ट्रेलिया की INFRASTRUCTURE प्रोजेक्ट्स को डिलीवर करने के लिए ज़रूरी स्किल्स और मटेरियल्स की एजेंसी की पहली कॉम्प्रहेंसिव परीक्षा है। यह इस क्षेत्र की क्षमता को बढ़ावा देने के लिए सरकार और इंडस्ट्री के बीच कोलैबोरेशन की ज़रूरत की सिफारिश करता है, जो लेबर फोर्स पर पैंडेमिक रिस्ट्रिक्शन से मजबूर है। रिपोर्ट में कहा गया है कि लेबर की भर्ती के मामले में ऑस्ट्रेलिया को कम्पेटिटिव बने रहने के लिए स्किल्ड माइग्रेशन की स्ट्रैटेजी की ज़रूरत होगी। रिपोर्ट में चेतावनी दी गई है कि हालांकि सिविल इंजीनियरों जैसे कुछ स्किल्स तक पहुंच में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के बावजूद अभी भी बहुत कम होने की संभावना है। यह टैलेंट पूल के ग्लोबल नेचर और इन स्किल्स की मजबूत ग्लोबल डिमांड के कारण है, क्योंकि दुनिया भर के देश कोविड प्रोत्साहन रणनीतियों के हिस्से के रूप में INFRASTRUCTURE का लाभ उठाते हैं। INFRASTRUCTURE Australia में पॉलिसी और रिसर्च के प्रमुख पीटर कोलाचिनो ने कहा कि INFRASTRUCTURE सेक्टर में एक्सट्रीम इन्वेस्टमेंट से स्किल्स की कमी बढ़ रही है।
उन्होंने रिपोर्ट के लॉन्च पर कहा कि यह वास्तव में बड़े पैमाने की एक ज़रूरी चुनौती है। अब वे जिन चुनौतियों का सामना कर रहे हैं, वे रिसोर्स क्रिएशन बूम से जुड़ी चुनौतियों के बराबर हैं। यह एलिवेटेड एक्टिविटी का समान स्तर है, जो पिछली स्किल शॉर्टेज के दौरान देखी गई चुनौतियों से लगभग पाँच गुना ज़्यादा है, जो कि 2017 और 2019 के बीच थी। एनएसडब्ल्यू प्रीमियर डोमिनिक पेरोटेट ने इस हफ़्ते की शुरुआत में स्किल्ड माइग्रेंट्स के स्तर को बढ़ाने के अपने इरादे का संकेत दिया था। अब जबकि राज्य ने लॉकडाउन से बाहर निकलते हुए अपने रोडमैप को फिर से खोलने का पहला चरण शुरू कर दिया है। उन्होंने सोमवार को कहा कि उन्हें सीमाओं को खोलने की ज़रूरत है। फिर उन्हें उन स्किल्ड माइग्रेंट्स में से कुछ को लाने के लिए उन विदेशी देशों में मार्केट लगाने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर वे इस अवसर को खो देते हैं तो वे स्किल्ड माइग्रेंट्स दूसरे देशों में चले जाएँगे। हमें उम्मीद है कि हिंदी भाषा में इमिग्रेशन से जुड़ी ज़रूरी और सही जानकारी पहुँचाने की हमारी कोशिश आपको पसंद आ रही होगी। कृपया कमेंट में अपने सजेशंस और फीडबैक्स ज़रूर दें और हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और हाँ, बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। एक और वीडियो के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। अगर आपको किसी और मदद की ज़रूरत है या फिर आप अपने विदेश जाने के सपने के लिए किसी भी चीज़ में पूछताछ करना चाहते हैं, तो आप हमारी रजिस्टर्ड माइग्रेशन कंसल्टेंट्स की टीम के साथ एक एक्सपर्ट काउंसलिंग सेशन बुक कर सकते हैं।